Hi friends, welcome to my channel Super Trader Lakshya. और यहाँ पे बात करने वाला हूँ किस तरीके से हम प्ले आउट कर सकते हैं कल के मार्केट को। आज मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल था, गैप अप सेल ऑफ हुआ, जो एक्सपेक्टेशन के बिल्कुल जैसा हमने एक्सपेक्ट किया था वैसा ही था। उसके बाद जो बाउंस आया और फ्लैट क्लोज हुआ, तो हमें ये उम्मीद थी कि अगर ग्लोबल मार्केट इतने पॉजिटिव हैं तो मोस्ट प्रॉब्ली आज बाउंस जो हुआ है उसके बाद एक अच्छी रैली के साथ क्लोज होना चाहिए था हाईएस्ट पॉइंट पे, और nifty को थोड़ा थोड़ा ज़्यादा स्ट्रेंथ दिखानी थी जो कि नहीं हुआ है। ऑटो में बहुत वीकनेस है, मिड कैप स्मॉल कैप में बिल्कुल ब्लड बाथ चल रहा है, कुछ स्टॉक्स तो बहुत ही ज़्यादा पिटाई हो रही है स्मॉल कैप्स में। तो ये दिखा रहा है कि अगर आप देखें मेजोरिटी ऑफ लोग जो हैं वो परेशान हैं मार्केट में, और जो कुछ स्टॉक्स हैं जो मार्केट को संभाल के रखे हैं, इंडेक्स में आप देख सकते हैं IT rocket हो रखा है, और सिर्फ IT के दम पे और कुछ बैंक्स एक दो के दम पे मार्केट को ऊपर रखा जा रहा है। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखें तो बहुत ज़्यादा लोगों को यहाँ पे पोर्टफोलियो में लॉस हो रहे हैं। ये कुछ पॉइंट्स हैं। उसके अलावा रिसेंट में जो एक क्या कह सकते हैं उसको FREAK TRADE बहुत चर्चाओं में है FREAK TRADE, और मेरे हिसाब से option selling has become damn risky, क्योंकि OPTION SELLING में आप बाय बाद में करते हो, सेल कर चुके होते हो और uh, आपका लॉस अनलिमिटेड हो सकता है। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक चीज़ हो चुकी है। फ्यूचर में रिसेंटली में एक हुआ था, लेकिन उसमें मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा लोग फंसे थे और वो बहुत ज़्यादा पब्लिसाइज नहीं हुआ था। लेकिन आज फिर, आज फिर एक स्ट्राइक प्राइस है थर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड का पुट है शायद, वो भी ऑलमोस्ट मतलब खुलते ही सौ रुपये आ गया था, जो कि ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ तीन सौ होना चाहिए था, और फिर वापस से चार सौ आ गया था। तो ये हर दिन का एक मामला बन चुका है। अब एक्सचेंज इसमें बहुत सारी चीजें दुहाई दे रही है, लेकिन सिंपल सा एक सवाल है, क्या मार्केट पहले ऐसा नहीं था? दूसरी चीज है, मार्जिन रूल कम होने के बाद जो वॉल्यूम्स, मतलब मार्जिन जो कम हुआ है, मार्जिन रूल के बाद जो मार्जिन बढ़ाया गया है, उसके बाद जो भी प्रॉब्लम्स हैं, वॉल्यूम्स कम हुए हैं, उसके बाद ही ये सब इशू क्यों चालू हुआ है? हमने इतना बड़ा क्रैश देखा मार्केट में, उसमें तो कभी प्रॉब्लम नहीं हुई। निर्मला सीतारमन जो अनाउंस किया टैक्स कट, उसमें इतनी बड़ी रैली आई, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। बजट के पहले रैली हुई, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। ऐसे अचानक से कैसे प्रॉब्लम होने लगी और अचानक से मार्केट का बिहेवियर ऐसा कैसे बदल गया? तो दिस टेल्स यू दैट ये मार्जिन रूल ही सारे फसाद की जड़ है। अब बहुत सारे ग्रुप हैं, बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं, एक बंदा है बहुत दिन से लगा हुआ है, digital blogger, I really appreciate his effort. तो उसने काफी दिन से बोला हुआ है, मैंने भी ट्विटर पे ऑलरेडी बोल दिया है कि we will not trade for one day, two day, three day. जितने लोग तैयार हैं, हम लोग कोई चर्सी है नहीं कि भाई नहीं करेंगे तो मर जाएँगे। सिंपल सी चीज है, असर दिखाना पड़ेगा, शांत बैठने का टाइम नहीं है। FREAK TRADE, ये ट्रेड, अभी आपका मुझे कितने सारे लोग मैसेज कर रहे हैं कि सर ये जो मार्जिन पेनल्टी लगाई जा रही है इसका क्या तुक है? अगर, अगर आप सिस्टम को आप स्ट्रेंथन कर दो, हमारी क्या गलती है? ब्रोकर का सिस्टम आप ऐसा कर दो कि ब्रोकर खुद बोल रहे हैं बड़ा मुश्किल है ये काम करना, तो फिर आपको पता है कि कहीं ना कहीं से एक ट्रेडर को गलती होगी और उस पर आप फाइन ठोकोगे। मतलब लूटना है सीधा लूट लो यार, वैसे भी टैक्सेस दे ही रहे हैं, मतलब खून चूसना है खून भी ले लो, बेच देंगे तुम्हारे नाम पे से भी भाई कि ले लो खून एक आध लीटर हमारा भी, वैसे भी पी ही चुके हो आधा, टैक्सेस के रूप में पी ही रहे हैं, राइट। तो मतलब सिंपल सी चीज है, इतना कुछ देने के बाद भी।
छोटे ट्रेडर की वाट लगानी है। And this is totally disgusting. I am today very angry about these things. I have been luckily दो दिन मेरे बड़े अच्छे रहे, फ्राइडे को भी अच्छा रहा मेरा, वेडनेसडे भी अच्छा रहा मेरा, आज भी अच्छा रहा। बट जब मुझे मैसेजेस आते हैं उन लोगों के जिनके अकाउंट में बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार हैं और उनके वो पैसे उनकी गलती ना होते हुए भी उड़ जाते हैं, तो उत-, इतना गुस्सा आता है ना कि प्रॉफिट लॉस के लिए मैं कभी ट्रेड नहीं करता। मैं हमेशा, अगर आप लोग मेरे को जानते हो तो मैं कभी ये सब चीज, मेरा, मेरा सिंपल सी चीज है, सिंपल जीता हूँ, ज्यादा मेरी चाह भी नहीं इस जीवन में। लेकिन मैं जो भी फ्रॉड है, चोर है, चकार है, ये सब मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। जो चीज गलत है वो गलत है, सिंपल सी चीज है। और यहाँ पे it can not be proven कि नहीं ये तो सही था। अरे यार, मतलब जुआ ही खेलने तो भाई कैसीनो लीगल कर दो, वो हम खेल लेंगे। ड्रीम इलेवन इसीलिए खोला है क्या कि भाई सब लोग ट्रेडिंग से चले जाएं ड्रीम इलेवन में, या सब लोग जाके डब्बा ट्रेडिंग ही करें। भाई हम दोस्त हैं, शर्त लगाना चालू कर देते हैं, कम से कम फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस तो रहेगा जीतने का हारने का। यहाँ तो नाइनटी नाइन परसेंट चांस है कि आप हार जाओगे क्योंकि मार्केट को ऐसा करा जाएगा। तो these are, these all things are coming out of me. This is my feeling about what is happening in market. मैं ये सोच रहा हूँ कि यार बड़ा बड़ा चिंता का विषय है, क्या हो रहा है। But, uh, no trading means no trading. First को नहीं करेंगे, सेकंड को सब लोग रेडी हैं तो सेकंड को भी नहीं करेंगे, थर्ड भी नहीं करेंगे। दो तीन दिन में ऐसा वॉल्यूम सुखाएंगे ना कि सबकी इनकी सिट्टी पिट्टी गोल हो जाएगी। कम से कम पंद्रह से बीस हजार करोड़ ट्रेडर्स हर साल टैक्स देते हैं सरकार को, बीस हजार करोड़ एसटीटी के रूप में इतना टैक्स आता है। तो हम टैक्स देते हैं, हमारे दम पे सरकार बहुत ऐश कर रही है। अगर हमको सर्व करने की जगह हमारे ही खून चूसने पे आ जाएगी तो हमें साथ आना पड़ेगा। I believe ये मेरी बात जो भी है आप सही, अ, मोटिव में लेंगे एंड, uh, इसको सही ढंग से लेके स्प्रेड करिए। Already I told almost three four days back, मेरे साथ हुआ नहीं, इसका फर्क इस, इससे मतलब नहीं है कि मैं, वो तो सेल्फिशनेस हो गई, अरे मैं रो रहा हूँ कि मेरे साथ हो गया, हम तो मैं इंकलाब की लड़ाई लड़ूंगा। नहीं, पहले से ही हमारा श्योर था कि करना ही है और हमने इसीलिए ट्विटर पे बोला था। लेकिन अब जो चीज आज हुई, जो चीज फ्राइडे को हुई, जो चीज वेडनेसडे को हुई, इसको देख के अब शांत बैठने का टाइम नहीं है। So guys, spread this news, no trading on first of September, no trading on छोड़ो, फ्रॉम कर दो। फ्रॉम करोगे ना तब सूख जाएंगे सबके गले। और ये मेरे हिसाब से, ये भी तो हम भी तो दिखाएं यार, देखो एनमी के साथ जो ब्रोकर हैं वो छोटे मोटे ब्रोकर हैं बेचारे, छोटे मोटे बिजनेस हैं उनके, उनके पास नहीं है इतना फंडिंग या इतने ज्यादा बैक, बैकअप जो भी एंजल इन्वेस्टर्स एंड ऑल के, वो लोग अपना धंधा चला रहे थे, सबका ठप्पा बैठा दिया है। इन्हें सिर्फ पांच इंडस्ट्रियलिस्ट चाहिए देश में, इन्हें सिर्फ पांच ब्रोकर चाहिए देश में, इन्हें सिर्फ पांच, मतलब हर चीज में चार पांच लोग चाहिए, बाकी सब गरीब बना दो सबको। <laughs> मुझे पहले ये मजाक लगता था, I am a big fan of this government, I am very surprised कि ये गवर्नमेंट के रहते हुए, मोदी जी के रहते हुए ये सब हो रहा है और उन तक बात शायद नहीं पहुँची होगी, या फिर उन्हीं के यहाँ कोई होगा जो ये सब खेल खेल रहा होगा और उनको नहीं पता होगा कि ये कितनी बुरी तरीके से लोगों को आहत कर रहा है। तो I think this voice should be made heard to these people, so let's do it. First of September no trading, ठीक है। फ्रॉम ऑन लगाओगे तो थोड़ा कमजोर लगेगा, एक दिन की है, भूख हड़ताल है, कर लो मर जाओ, क्या फर्क पड़ता है। फ्रॉम, ठीक है, that is a better way. To भी कर सकते, ऑन भी कर सकते हो, फ्रॉम भी कर सकते हो। I think this is a better way. Hashtag चलाते हैं और एक दिन पहले चलाएँगे और अगले दो तीन दिन तक चलाएँगे। सबका साथ होना जरूरी है, वरना मैं बता रहा हूँ आप आज आपका दिन अच्छा चल रहा है, किस दिन आपका घर बिक जाएगा पता नहीं चलेगा। So guys, this is my one point which I wanted to start. लंबा हो गया होगा, but please this I will not repeat it again and again. So मैंने आज बोला है। यूएस मार्केट बुलिश है, ठीक है, कैपिटलिज्म की जय हो। और, uh, एडवांस डिक्लाइन अपने मार्केट का थोड़ा वीक था, अपना मार्केट वीकनेस क्यों है आई डोंट अंडरस्टैंड रियली कि आज कोई रीजन था वीकनेस का, बट गैप अप में सेल होना था बिकॉज लोग परेशान हैं, मिड कैप स्मॉल कैप में लॉसेज हो रहे हैं, सो मोस्ट प्रॉब्ली उस सेंटिमेंट के कारण मार्केट गिरा। यूएस फ्यूचर अभी रॉक सॉलिड है। अभी हम जाते हैं और बात करते हैं कुछ सेक्टर्स की। ऑटो सेक्टर बहुत कमजोर दिख रहा है इंडियन मार्केट में, और मेरे हिसाब से ऑटो जो है नाइन सेवन फाइव, अ, नाइन जो है एग्जैक्टली फाइव जीरो के आसपास सपोर्ट है। मुझे लगता है एक और बाउंस करके फिर से यहाँ पे एक डिप आएगा। मोस्ट प्रॉब्ली हम इस 9300 के लेवल को टेस्ट कर सकते हैं। ऑटो स्टॉक्स कमजोर रहने वाले हैं क्योंकि यहाँ पे कोई भी ऐसा इशारा नहीं मिल रहा है कि हम यहाँ से बाउंस करने वाले हैं बहुत जल्दी। उसके अलावा mid cap index, mid cap index already मैंने बहुत दिन पहले लोगों को चिताया था। मिड कैप में ऑलरेडी हाई लेवल से तो अच्छा खासा 28,400 से 26,000, मतलब ऑलमोस्ट दो हजार point seven to eight percent fall तो आ चुका है, लेकिन स्मॉल कैप में ज्यादा पेन है। मेरे हिसाब से अभी ये पेन रहने वाला है। मुझे लगता है कि ये जो एरिया टूटा तो हम जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स हैं वो हमारे 25,900, 26,000 के आसपास मिलेंगे। मतलब यहाँ से 3 से 4% मिड कैप इंडेक्स गिर सकता है। मतलब स्टॉक्स में अभी थोड़ा पेन रहेगा क्योंकि जब ज्यादा स्टॉक्स होते हैं तो पेन जल्दी खत्म नहीं होता है। ऐसा नहीं होता कि सडनली एक दिन सब कुछ पॉजिटिव हो जाए, रोटेशन भी होता है, कुछ स्टॉक्स नहीं गिरे हैं तो वो गिरते रहते हैं। तो इस तरीके से ये चीज चल रही है। गैप अप में रिटेलर मोस्ट प्रॉब्ली एग्जिट कर रहा है और जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो बहुत तेजी से पंप कर रहे हैं। इंस्टीट्यूशन मतलब समझ गए ना, राजा का बेटा ही राजा बनेगा, राजा का बेटा ही खरीदेगा और आपको ललचाएगा और आप खरीदोगे तो फिर गिराएगा। तो ये सिंपल सी चीज है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे बैंक निफ़्टी की। तो बैंक निफ़्टी राइट नाउ ये एक इंपॉर्टेंट लेवल था, आज इसने टच किया। कल हमारा ये था कि यहीं से लौटेगा क्या, क्योंकि ये लेवल्स मोस्टली गलत नहीं होते हैं, तो एक उम्मीद थी कि शायद आए। तो बिल्कुल यहाँ पे आप देख सकते हैं thirty four thousand seven eighty के लेवल पे सपोर्ट लाइन थी, थोड़ी उन्नीस बीस चलती है, तो वहाँ से रिबाउंड हुआ, अच्छा बाउंस दिया। फिर उसके बाद आप देख सकते हैं क्लोजिंग बीचों बीच हुई है, तो अभी इनडिसाइसिव सा माहौल है यहाँ पे, हाई पे नहीं लो पे नहीं। लेकिन अगर यहाँ से कंटिन्यू हुआ फॉल तो मेरे हिसाब से एक जो लेवल इंपॉर्टेंट आ रहा है थर्टी फोर थाउजेंड से thirty four thousand two hundred का, जो मुझे लगता है मोस्ट प्रॉब्ली आना चाहिए बहुत जल्दी।
उसके अलावा nifty की बात करें यहाँ पे तो nifty तो देखिए इस लेवल को बहुत स्ट्रांगली होल्ड करने की कोशिश कर रहा है 350 की। राइट now हम फोर नाइनटी के आसपास हैं, काफी सेफ जोन में है। यहाँ पे आपका रेजिस्टेंस है 530 पे, 530 अगर ब्रेक कर दिया ऊपर की तरफ तो आप एक अच्छा नया ब्रेक आउट देख सकते हैं, नया हाई बनाते हुए देख सकते हैं। अगर हमने और, और आप बोलते हो कि सेल कब करना है तो 450, 450 के नीचे ही सेल करिए। अगर 450 टूटता है तो फिर हो सकता है 350, 340 तक भी हम एक बार दोबारा से जाएँ। ओवरऑल nifty को मैं कहूँगा कि डेड है, एकदम बिल्कुल जाम कर रखा है। आप खरीदेंगे प्रीमियम नहीं मूव करेगा, बड़े आदमी को निकलना है तो वो मूव कहाँ पे करा देगा आपको पता है, 100 का 800 कर देगा <laughs> और आप जब लोगे तो वो 100 का 50 में ही मिलेगा एंड ऑफ डे में, राइट। तो ये सब चीजें होंगी। सो मेरे हिसाब से nifty में OPTION BUYING करना थोड़ा सा रिस्की है और वॉल्यूम्स कम होने के कारण मुझे ऐसा लग रहा है कि बड़े लोग का जो प्रेशर है सेलिंग का वही मोस्ट प्रॉब्ली हावी होता है। तो इसलिए nifty से बेटर है banknifty में करिए। बाउंस पे सेल है, 35,490 का जो हाई था आज का, वहाँ पे आप फिर से सेल कर सकते हैं राइट now. फिलहाल के लिए अभी भी buy the sorry sell the rally है और डिप जो है आपका बाय करने का एरिया 750 है। अगर होल्ड किया तो ठीक है, वरना आप यहाँ पे 80 टू 90 पॉइंट्स का आपको स्टॉप लॉस रखना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर ये ब्रेकडाउन हुआ तो कम से कम 400-500 पॉइंट का फॉल banknifty में दिख सकता है। राइट now momentum कमजोर है। अब इसके अलावा कुछ स्टॉक्स हैं जिनकी बात मैं करूँगा, तो सबसे पहला स्टॉक जो है आपका वो है टाटा स्टील। टाटा स्टील ने आज एक बहुत ज्यादा वोलेटाइल सेशन लो बनाया, फिर हाई बनाया, फिर बीचों बीच बंद हुआ है। तो ओवरऑल अभी इंपॉर्टेंट जो लाइन है वो बंद, मतलब ब्रेक हो चुकी है सपोर्ट लाइन। राइट now हम इस सपोर्ट के पास हैं जो रिसेंटली में था ऑलमोस्ट 1370। अब यहाँ से आपको 1370 के ऊपर 75 के ऊपर निकले तो आप बाय कर सकते हैं, क्योंकि आपको मिलेगा 30 से 40 रुपीस। अगर आपको ये जो एरिया है 1340, 1340 नहीं, 1338, 1336 के एरिया के नीचे शॉर्ट करिएगा, क्योंकि अगर ये भी नहीं होल्ड कर पाता है, मोस्ट प्रॉब्ली होल्ड करना चाहिए मुझे ऐसा लगता है, लेकिन अगर नहीं होल्ड कर पाए बाई चांस आपको ये सिचुएशन दिखे तो आप यहाँ से एक उम्मीद कर सकते हैं 1290 तक का लेवल। ओवरऑल टाटा स्टील में बहुत सारे लोग, मेटल में बहुत सारे लोग फंस चुके हैं। अब एक बाउंस मैंने जो आपको बोला है ये सिनेरियो मिले तो आप यहाँ पे इस लाइन को खींच के रखिए, इस लाइन को जहाँ भी टच करे, हो सकता है यहाँ करे, ऊपर जाके करे, कहीं भी करे, इस लाइन के पास ही सेलिंग करनी है, जो कि आप बहुत एग्रेसिव सेलिंग पोजिशनल और स्विंग में ले सकते हैं। अब उसके अलावा कुछ स्टॉक्स हैं जो मैं बताऊँगा आपको। एक है सन फार्मा। मेरे हिसाब से सन फार्मा इस एरिया पे सपोर्ट लेना चाहिए, लेकिन अभी फिर भी हम नहीं कह सकते फार्मा में जिस तरीके की सेलिंग आई है अनएक्सपेक्टेड, तो मुझे ऐसा लगता है कि सन फार्मा अगर किसी को लॉन्ग टर्म के लिए लेना है तो वेट कर लीजिए थोड़ा सा, यहाँ पे लेना है। लेकिन अगर कोई शॉर्ट टर्म के लिए स्विंग ट्रेड करना चाहता है तो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए 745 के आसपास इस एरिया पे, जो ये दूसरा कैंडल स्टार्ट हुआ था, 745 आपका स्टॉप लॉस होगा और आप एक उम्मीद कर सकते हो एटलीस्ट 775, 780 तक। तो इस एरिया पे अटेम्प्ट करेगा, मेरे हिसाब से ब्रेक करने के लिए माहौल अभी नहीं है फिलहाल, लेकिन अटेम्प्ट कर सकता है। स्टॉप लॉस रखिए क्योंकि market is totally unpredictable right now. Breakdown breakout के लिए आपको खेलना पड़ेगा। आप ये सोचो कि यहाँ से उठेगा ही उठेगा, ऐसा नहीं है, लेवल्स अपने मैप करके रखने पड़ेंगे।
अब उसके अलावा एसबीआई एक स्टॉक है जो अच्छा खासा फॉल दिया, 400 के लेवल जो हम उम्मीद कर रहे थे काफी दिनों से, आप देख सकते हैं यहाँ पे आ चुके हैं। मैंने कई बार बोला 416 के नीचे 400 का लेवल फटाक से आएगा। बहुत सारे लोग बोलते हैं यार कैसे कैसे, अब देख लो कैसे आया है। अब यहाँ पे सपोर्ट है, लेकिन अगर इसको ब्रेक किया तो फिर बहुत बुरा गिर सकता है। सो स्टॉप लॉस स्ट्रिक्टली 395 होना चाहिए। किसी भी केस में आप पोजिशनली लॉन्ग होना चाहते हैं, अगर आप पुट सेल करते हैं तो भी आपका 395 एक स्टॉप लॉस होगा। ओवरऑल मेरे हिसाब से थोड़ा कंसोलिडेशन चलेगा। एसबीआई आज कोशिश किया था नीचे से ऊपर आने के लिए, लेकिन हाई लेवल पे इसको सेलिंग मिल रही है। तो फिलहाल 411 412 पे रेजिस्टेंस है और 400 पे सपोर्ट है, तो रेंज में रहेगा मेरे हिसाब से, बहुत ज्यादा मूवमेंट एक्सपेक्ट मत करिए। हाँ, अगर आपको 412 पे मिले आप सेल करिए, 3 रुपए ऊपर स्टॉप लॉस होना चाहिए और फिर आप 400 तक के लेवल आपको दोबारा से टेस्ट करते हुए दिख सकता है। उसके अलावा रिफेक्स इंडस्ट्रीज, इसके बारे में मैंने आपको बताया भी था, इसके बारे में फंडामेंटल भी मैं आपको शेयर करूंगा, लेकिन राइट नाउ मुझे ऐसा लगता है कि ये स्टॉक आप देख सकते हैं, इसका मैंने काफी ब्रॉड एनालिसिस किया था ट्रेंड लाइन में टेक्निकली। तो ओवरऑल स्ट्रक्चर जो है ये आप देख सकते हैं, ये एक हायर लो बनाते हुए दिख रहा है। आज इसने अटेम्प्ट किया है, एक पॉजिटिव न्यूज है दिल्ली गवर्नमेंट की तरफ से कुछ ऑक्सीजन सप्लाई को लेकर। तो ओवरऑल मुझे ऐसा लगता है कि एक अच्छे वॉल्यूम के साथ यहाँ पे ब्रेकआउट जल्दी आ सकता है। अभी ये जो ट्रेंड लाइन है ये आपकी रेजिस्टेंस बनी हुई थी, हम इसके नीचे थे, अब सपोर्ट की तरह काम करनी चाहिए। 130 के ऊपर है तो मुझे लगता है एक बार ये 140 ब्रेक करेगा तो एक अच्छा ब्रेकआउट नया हाई का बन सकता है। तो फंडामेंटली इसके लिए मैं आपको एक और वीडियो शेयर करूंगा, लेकिन राइट नाउ अगर आपको शॉर्ट में मैं बोलूं तो आपको ये जो ट्रेंड लाइन दिखा रही है ये पूरी एनालाइज्ड है और आप इसके जो 122 121 का जो एरिया है वो आप इन्वेस्टर हैं अगर तो उसको एक स्टॉप लॉस या एक दो रुपए उसके नीचे स्टॉप लॉस लेके इसको होल्ड कर सकते हैं फॉर इन्वेस्टमेंट। बाकी आप अपना एनालिसिस कर लीजिएगा, आपको लगे तो ही करिएगा क्योंकि छोटे स्टॉक्स हैं। तो ये मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। उसके अलावा अगर आप बोलें कि टाटा मोटर्स, ये तो इसकी दुर्गति हो रखी है। ओवरऑल इसने बहुत इंपॉर्टेंट लेवल 285 284 का एरिया तोड़ दिया है, जो कई बार सपोर्ट ले चुका है कई बार। अब मुझे ऐसा लगता है कि अगर हम इसको थोड़ा एक्सटेंड कर दें और एक पॉसिबिलिटी बनाएं तो एक बाउंस आएगा, तो इसको 290 का एरिया रिजेक्शन एक बार दिखाना चाहिए। करता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि फिर कंफर्म हो जाएगा कि हम 250 जा रहे हैं, क्योंकि ऐसा ब्रेकडाउन अभी तक काफी दिनों बाद हुआ है। 280 के नीचे हम कभी नहीं जाते थे, 285 के इनफैक्ट आसपास आते थे तो बाउंस होता था शार्प, लेकिन इस बार ब्रेक करके हम नीचे बैठे हुए हैं। तो कोई भी बाउंस 289 290 के आसपास एक सेलिंग जोन की तरह काम करना चाहिए। स्टॉप लॉस 4-5 रुपए का आपको लगाना पड़ेगा। तो ये सभी स्टॉक्स थे, इंडेक्स थे, ये सभी मेरा व्यू था। और जो भी बात मुझे बोलनी थी अबाउट नो ट्रेडिंग, अबाउट जो भी फ्री ट्रेड और फ्री की रेगुलेटर है हमारा, उनके बारे में। और डरना नहीं है किसी को, ठीक है, कोई क्या उखाड़ लेगा, सीधी सी बात है। खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाएंगे, लेकिन देश को बदल के जाएंगे सही कॉज के लिए। That is what your goal should be, and if you are right, if you are right, just fight. Okay, thank you guys, thank you very much, see you soon, bye bye.